नमस्कार दोस्तों, राजस्थान कला संस्कृति में आज हम देखने जा रहे हैं दोस्तों राजस्थान की प्रथाओं से संबंधित पचहत्तर महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों आज की क्लास में वो ही प्रश्न हम देखने वाले हैं जो राजस्थान के जो परीक्षाएं हुई है अब तक उनके अंदर आ चुके प्रश्न है राजस्थान की प्रथाओं से संबंधित। दोस्तों हर एक क्वेश्चन है जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, हर एक क्वेश्चन को ध्यान से देखते रहें और बने रहें अंत तक मेरे साथ। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। मित्रों अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। इसी के साथ अगर इनके जो क्वेश्चन है आप राजस्थान कला संस्कृति है, इसके बाद इतिहास आएगा, उसके बाद भूगोल आएगी, तो इनके अगर आप क्वेश्चन है उनकी पीडीएफ है, पीडीएफ के थ्रू पढ़ना चाहते हैं तो Kuchaman online classes app download कर दें, लिंक है वो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में दोस्तों, और Play store से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, दावड़िया वे व्यक्ति थे। दावड़िया कौन थे दोस्तों? जो खेतों में अनाज काटते थे, जो गांव से गांव माल बेचते थे, जो अनाज का भंडारण करते थे, जो कारवां या काफिले को लूटते थे। दावड़िया वे व्यक्ति थे जो कोई कारवां होता था या जो काफिला होता था उसको लूटते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, भीलवाड़ा व टोंक में लड़की के माता पिता द्वारा बार बार कन्या का मूल्य लेकर उसकी शादी अनेक पुरुषों के साथ करवाना कौन सी प्रथा है? नाता प्रथा है, कुकड़ी प्रथा है, डावरिया प्रथा है या चारी प्रथा है? चारी प्रथा है। The option सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन है दोस्तों, सामंतों जागीरदारों द्वारा प्राचीन काल में लोगों द्वारा मुफ्त सेवाएं लेना कौन सी प्रथा थी? चारी प्रथा, डावरिया प्रथा, त्याग प्रथा या बेगार प्रथा? बेगार प्रथा थी दोस्तों। जो सामंत थे, जो जागीरदार थे, वो प्राचीन समय में लोगों से मुफ्त सेवाएं लेते थे, इसको बेगार प्रथा कहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सती प्रथा से संबंधित अंतिम घटना किस स्थान पर हुई? रेवासा सीकर, उदयपुर वाटी झुंझुनू, देवराला सीकर या मेड़ता नागौर? कहां पर हुई थी सती प्रथा से संबंधित अंतिम घटना दोस्तों? देवराला सीकर के अंदर। सही ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन धर्म में अन्न जन अन्न और जल का त्याग करके मृत्यु का वर्ण करना कौन सी प्रथा है? समाधि प्रथा, कुकड़ी प्रथा, संथारा प्रथा या चारी प्रथा? जैन धर्म की प्रथा है दोस्तों ये, और ये होती है संथारा प्रथा। ऑप्शन सही सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छह है, किसके प्रयासों से मेवाड़ रियासत में डाकण प्रथा पर रोक लगी थी? जेसी ब्रुक, विल्किंसन, लुडलो, हरविलास शारदा। तो डाकण प्रथा मेवाड़ रियासत में रोक लगी थी किसके प्रयासों से? जेसी ब्रुक के प्रयासों से। ऑप्शन एस सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सांसी जनजाति में नवविवाहिता को शादी से पूर्व चारित्रिक पवित्रता की परीक्षा देना कौन सी प्रथा है? चारी प्रथा है, त्याग प्रथा है, नाता प्रथा है या कुकड़ी प्रथा है? कौन सी प्रथा है ये? ये कुकड़ी प्रथा है दोस्तों। ऑप्शन दस सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। किसी युद्ध में केसरिया तो हुआ लेकिन महिलाओं द्वारा जोर नहीं हुआ, उसे कहा जाता है शाखा, अनुमरण, अर्ध शाखा या सहगमन। उसको क्या कहा जाता है? अर्ध शाखा कहा जाता है। सह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। भारत में प्रथम सती का उल्लेख किस अभिलेख से मिलता है? भीतरी अभिलेख, एरण अभिलेख, सूफिया अभिलेख या जूनागढ़ अभिलेख? प्रथम सती का उल्लेख एरण अभिलेख से मिलता है। ब ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस की ओर चलते हैं। बीकानेर के किस शासक काल में कन्यावध पर रोक लगी थी? सरदार सिंह, डूंगर सिंह, रतन सिंह या गंगा सिंह? दोस्तों रतन सिंह, बीकानेर के शासक रतन सिंह के समय कन्यावध पर रोक लगी थी दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं। दाफा प्रथा सर्वाधिक किस जनजाति में प्रचलित है? सहरिया, ग्रासिया, सांसी या कंजर? दाफा प्रथा है दोस्तों ये ग्रासिया जनजाति में प्रचलित है। ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। किसके प्रयासों से विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लागू हुआ? राजा राममोहन राय, हरविलास शारदा, ईश्वरचंद विद्यासागर, सर प्रताप सिंह। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लागू हुआ था ईश्वरचंद विद्यासागर के प्रयासों से। ऑप्शन से सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। कुकड़ी प्रथा किस जनजाति में प्रचलित है? ग्रासिया, सहरिया, सांसी या कतोड़ी? सांसी जनजाति के अंदर। ऑप्शन से सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, मोताना प्रथा के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन सही है वो बताना है। पहला है, किसी व्यक्ति की संदिग्ध मृत्यु हो जाने पर मृत्यु स्थान के स्वामी से हर्जाना वसूलना। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा यहाँ पे। मोताना प्रथा, अगर किसी व्यक्ति की संदिग्ध मृत्यु हो जाती है और जहां पर मृत्यु होती है उस जगह का जो मालिक है उससे हर्जाना वसूलना ही मोताना प्रथा है दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं। सर्वप्रथम 1841 ईस्वी में त्याग प्रथा को गैर कानूनी घोषित करने वाला शासक था। त्याग प्रथा को गैर कानूनी घोषित किसने किया था? महाराजा रतन सिंह ने, महाराजा मान सिंह ने, महाराजा जसवंत सिंह ने या महाराणा स्वरूप सिंह ने? किसने किया था तो दोस्तों? महाराजा मान सिंह ने। ब ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन काल में राजपूत जाति में लड़की के विवाह के समय भाट, नट व ढोलियों द्वारा जो मुंह मांगी दान दक्षिणा मांगी जाती थी वह प्रथा थी नाता प्रथा, बेगार प्रथा, डावरिया प्रथा या त्याग प्रथा। कौन सी प्रथा थी ये? त्याग प्रथा थी दोस्तों। The option सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। मौर्य वंश के शासक चंद्रगुप्त मौर्य ने श्रवण बेलगोला गांव कर्नाटक में कौन सी प्रथा अपनाई थी? समाधि प्रथा, बेगार प्रथा, संतारा या संलेखन प्रथा, हाली प्रथा। कौन सी प्रथा दोस्तों? संतारा या संलेखन प्रथा। कहां पर चंद्रगुप्त मौर्य ने? श्रवण बेलगाल बेलगोला गांव है जो कर्नाटक के अंदर पड़ता है, वहां पर दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह। किस पॉलिटिकल एजेंट द्वारा जयपुर में समाधि प्रथा पर रोक लगाई गई? Ludlow, Wilkinson, J C Brooke, Colonel Tod. सही रहेगा लुडलो, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे। नेक्स्ट में चलते हैं। जो महिलाएं अपने पुत्र के साथ सती होती है उन्हें कहा जाता है अनुमरण, महासती, महासती या अनुवारोहण। क्या कहा जाता है उनको? महासती। स ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस। विधवा विवाह नामक पुस्तक किसके द्वारा रचित है? हरविलास शारदा, चांदकरण शारदा, ईश्वरचंद विद्यासागर, सर प्रताप सिंह। बात किसकी कर रहे हैं यहाँ पे हम? विधवा विवाह नामक पुस्तक है जो किसकी, किसके द्वारा रचित है? चांदकरण शारदा के द्वारा। ब ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजपूत शासक जिसने कन्यावध को रोकने का प्रया, प्रथम प्रयास किया था, किसने किया था? राम सिंह द्वितीय ने, जगत सिंह द्वितीय ने, सवाई जयसिंह ने या सवाई मान सिंह ने? किसने किया था? सवाई जयसिंह ने प्रथम प्रयास कन्यावध को रोकने का किया था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईस। राजपूत योद्धा पराजय की स्थिति में केसरिया सापा धारण करके लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त होते थे, उसे कहा जाता था केसरिया, साका, संतारा या सहगमन। क्या कहा जाता था उसको? केसरिया कहा जाता था। ए ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में पहली बार सती होने की जानकारी किस अभिलेख से प्राप्त होती है? बिजोलिया, भीतरी, जूनागढ़ या गटियाला? किस अभिलेख से दोस्तों? गटियाला अभिलेख से। The option आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। राजा के राजघरानों में दासू का एक पृथक से विभाग होता था, उसे कहते थे दीवान ए खास, दीवान ए आम, दीवान ए खेराज, राजलोक। उसको राजलोक कहा जाता था। The option सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारदा एक्ट के अनुसार विवाह के समय लड़के लड़की की विवाह योग्य क्रमशः आयु रखी गई। क्या आयु रखी गई थी दोस्तों? शारदा एक्ट के अनुसार यहाँ पे हम बात कर रहे हैं मित्रों, अठारह वर्ष, पंद्रह वर्ष, सत्रह वर्ष, तेरह वर्ष, बीस वर्ष, चौदह वर्ष, अठारह वर्ष व चौदह वर्ष। The option सही रहेगा, अठारह वर्ष लड़के की, चौदह वर्ष लड़की की। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, किस प्रथा को सहगमन व सहमरण भी कहा जाता है? डाकर प्रथा, नाता प्रथा, सती प्रथा या त्याग प्रथा? किसको कहा जाता है? सती प्रथा को। सह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है हमारा, पत्नी द्वारा अपने पति को छोड़कर अन्य पुरुष से विवाह करना कौन सी प्रथा है? डावरिया प्रथा, त्याग प्रथा, नाता प्रथा या सती प्रथा? नाता प्रथा दोस्तों, सह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, हाड़ौती के पॉलिटिकल एजेंट विल्किंसन ने किसके काल में 1833 ईस्वी में कन्यावध पर रोक लगाई? स्वरूप सिंह, उमेद सिंह, अनिरुद्ध सिंह या राम सिंह? सही रहेगा आपका यहाँ पे ऑप्शन बी, उमेद सिंह के समय दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस, किस समाज सुधारक ने पर्दा प्रथा को मिटाने के लिए स्त्री शिक्षा पर बल दिया था? स्वामी विवेकानंद ने, दयानंद सरस्वती ने, राजा राम मोहन राय ने, ईश्वरी चंद विद्यासागर ने। दयानंद सरस्वती ने। ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेवाड़ के किस शासक के काल में कन्यावध पर रोक लगी थी? मेवाड़ का कौन सा शासक था जिसके समय कन्यावध पर रोक लगी थी? महाराणा फतेह सिंह, महाराणा भीम सिंह, महाराणा सज्जन सिंह या महाराणा स्वरूप सिंह? सही रहेगा महाराणा स्वरूप सिंह। ऑप्शन दे दोस्तों आपका। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस, मारवाड़ क्षेत्र में अफीम गलाकर एक दूसरे को प्रदान करना कौन सी प्रथा है? दापा प्रथा, रियाण प्रथा, मोथाना प्रथा या कोतला? कौन सी प्रथा है ये? रियाण प्रथा है दोस्तों। ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, मीणा जनजाति में मोताना प्रथा में आरोपित व्यक्ति पर जो दंड सुनाया जाता है उसे क्या कहा जाता है? रियाण, चौथान, दाफा, चढ़ोतरा। क्या कहा जाता है उसको? चढ़ोतरा कहा जाता है। The option सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में वाल्टर कृत राजपूत हितकारिणी सभा द्वारा अठारह सौ पचासी ईस्वी में किस प्रथा पर रोक लगाई गई? त्याग प्रथा, सती प्रथा, समाधि प्रथा या बाल विवाह? कौन सी प्रथा पे दोस्तों? बाल विवाह पर। ऑप्शन दस सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, राजपूताने में किस नरेश ने सर्वप्रथम कन्यावध को रोकने का प्रयास किया था? जगत सिंह, सवाई जय सिंह, जसवंत सिंह, राव राम सिंह। किसने किया था सर्वप्रथम प्रयास? सवाई जय सिंह ने। ऑप्शन बस सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं, बूंदी रियासत ने राजस्थान में सर्वप्रथम सती प्रथा पर कब रोक लगाई थी?
अठारह सौ बाईस ईस्वी, अठारह सौ उनतीस ईस्वी, अठारह सौ तैंतीस ईस्वी या अठारह सौ चौवालीस ईस्वी। सही जो आपका आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए अठारह सौ बाईस ईस्वी। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस, राजस्थान में सर्वप्रथम किस शासक द्वारा विधवा पुनर्विवाह हेतु नियम बनाने के प्रयत्न किए गए? किस शासक ने बनाए थे विधवा जो पुनर्विवाह है उसके लिए नियम दोस्तों? सवाई जयसिंह, मिर्जा राजा जयसिंह, महाराणा स्वरूप सिंह, सवाई मान सिंह। सवाई जयसिंह के द्वारा। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बंदित श्रम पद्धति अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा राजस्थान में किस प्रथा पर रोक लगी? नाता प्रथा, बेगार प्रथा, चारी प्रथा या दो बार आ गया चारी प्रथा, चारी प्रथा। तो सही ऑप्शन देख लेते हैं आपका यहाँ पे बेगार प्रथा रहेगा, ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। प्राचीन काल में जागीरदारों द्वारा अपने लड़की की शादी में कुछ कुंवारी कन्याएं दी जाती थी, उन्हें क्या कहा जाता था? नाता प्रथा, गोना प्रथा, हाली प्रथा या डावरिया प्रथा? उनको डावरिया प्रथा कहते थे दोस्तों। The option सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। राजस्थान में सर्वप्रथम दास प्रथा पर कब रोक लगी थी? 1830 ईस्वी में, 1822 ईस्वी में, 1824 ईस्वी में, 1832 ईस्वी में। दास प्रथा पर कब रोक लगी थी राजस्थान के अंदर मित्रों? 1832 ईस्वी में। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी यही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। शारदा एक्ट के प्रणेता थे अर्जुन लाल सेठी, राय बहादुर हरविलार, हरविलास है हरविलारा नहीं है, गोकुल भाई भट्ट या मोहनलाल सुखाड़िया। सही रहेगा आपका राय बहादुर हरविलास, ऑप्शन बी दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं। मेवाड़ रियासत में किस स्थान पर अठारह सौ तिरपन ईस्वी में डाकन प्रथा पर रोक लगी थी? शाहपुरा, खेरवाड़ा, खमनोर या केलवाड़ा? कहां पर लगी थी? खेरवाड़ा के अंदर। ब ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम अठारह सौ पचासी ईस्वी में जोधपुर के प्रधानमंत्री सर प्रताप सिंह ने किस प्रथा पर रोक लगाई थी? समाधि प्रथा, बाल विवाह, त्याग प्रथा या डाकन प्रथा? किस पे रोक लगाई थी दोस्तों? बाल विवाह पर। ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट है आपका, किसी एक ही स्थान या दुर्ग में केसरिया व जोर होना कहलाता है? अर्ध शाखा, शाखा, संथारा या अन्वारोहण? शाखा कहलाता है। ब ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किसी व्यक्ति की संदिग्ध मृत्यु होने के होने पर मृत्यु स्थान के स्वामी से हर्जाना वसूलना किस प्रथा के अंतर्गत आता है दोस्तों? मोताना प्रथा के अंतर्गत। सही ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेवाड़ के महाराणा के प्रति ली जाने वाली स्थायी भक्ति की शपथ कहलाती थी? रियाण प्रथा, दाबा प्रथा, आन प्रथा या चारी प्रथा? क्या कहलाती थी दोस्तों? वो आन प्रथा कहलाती थी। सही ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। राजस्थान में सर्वप्रथम किसने मेरवाड़ा के मेर लोगों की पंचायत में कन्यावध को बंद करवाया था?
विल्किंसन ने, जॉन लुडलो ने, जेसी ब्रूक ने या कैप्टन हॉल ने? किसने दोस्तों? कैप्टन हॉल ने। The option आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर सैतालीस। शासकों द्वारा दासियों को उपपत्नी के रूप में स्वीकार किया जाता था, उस दासी को कहा जाता था पड़दाइत, दापा, ओक या उपरानी। क्या कहा जाता था दोस्तों उसको? पड़दाइत कहा जाता था। ए ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। गवर्नर जनरल लॉर्ड बेंटिंक ने निम्न स्थलों पर सती प्रथा रोकने के लिए आदेश दिए। निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है आपको यह बताना है दोस्तों। तो देखिए अलवर में 1830 में सती प्रथा रोकने के लिए लॉर्ड बेंटिंक ने आदेश दिए थे। जयपुर में 1844 में दिए थे। ये डूंगरपुर है, यहाँ पे डूंगरपुर के अंदर 1856 में नहीं, गलत है ये। जोधपुर में 1848 में सही है। तो सही ऑप्शन है आपका जो यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। 18वीं शताब्दी के किस राजपूत राजा द्वारा विधवा पुनः विवाह हेतु नियम बनाने के प्रयत्न किए गए? महाराणा अजीत सिंह, सवाई जय सिंह, महाराणा अमर सिंह, महाराजा मान सिंह। सही रहेगा आपका ऑप्शन बी सवाई जय सिंह के द्वारा। नेक्स्ट में चलते हैं। अनमेल विवाह और बाल विवाह निषेध अधिनियम सबसे पहले अलवर रियासत ने किस वर्ष अपनाया? 5 मार्च 1902, 10 दिसंबर 1903, 10 मार्च 1901, 10 जनवरी 1904। कब अपनाया था दोस्तों? 10 दिसंबर 1903 को अनमेल विवाह और बाल विवाह निषेध अधिनियम अलवर रियासत ने अपनाया था। नेक्स्ट में चलते हैं। हरविलास शारदा का संबंध किस एक्ट से, एक्ट से था? सती प्रथा से, विधवा विवाह से, बाल विवाह से या कन्या वध से? किससे था दोस्तों? बाल विवाह से। सही ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। पासवान, खवायत व पड़दाइत महिलाएं संबंधित थी चित्रकारी से, दास प्रथा से, हस्तकला से या नृत्य कला से? किससे संबंधित थी दोस्तों ये? दास प्रथा से। ब ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। डाकण प्रथा मुख्यतः किन जनजातियों में प्रचलित है? सांसी, ग्रासिया, कथोड़ी, भील व मीणा। भील व मीणा के अंदर डाकण प्रथा है वो अभी तक भी प्रचलित है दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं। सागड़ी प्रथा को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? चाकर प्रथा, हाली प्रथा, बंधुआ मजदूर या उपरोक्त सभी। बात किसकी कर रहे हैं? सागड़ी प्रथा। चाकर, हाली, बंधुआ मजदूर तीनों नामों से जाना जाता है। The option उपयुक्त सभी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। कोटा रियासत स्त्री व्यापार पर कौन सा कर लेती थी?
चंवरी कर, तलवार बंदाई, चौथान कर या चौथ कर? कौन सा कर लेती थी? चौथान कर। स्त्री व्यापार पर चौथान कर कोटा रियासत लेती थी। नेक्स्ट में चलते हैं। सती प्रथा का अन्य नाम है सहमरण, अनुवारोहण, सहगमन, उपर्युक्त सभी। बात किसकी कर रहे हैं यहाँ पे? हम बात कर रहे हैं सती प्रथा। सती प्रथा को अन्य नामों में सहमरण भी कहा जाता है, अनुवारोहण भी कहा जाता है और सहगमन भी कहा जाता है। उपयुक्त सभी, the option आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। 1844 ईस्वी में बीकानेर के किस शासक के काल में त्याग प्रथा पर रोक लगी थी? सरदार सिंह, रतन सिंह, शार्दुल सिंह, महाराजा गंगा सिंह। सही रहेगा आपका रतन सिंह के समय बीकानेर के अंदर त्याग प्रथा पर 1844 ईस्वी में रोक लगी थी। नेक्स्ट में चलते हैं। अनमेल विवाह और बाल विवाह निषेध अधिनियम सबसे पहले अलवर रियासत में किस वर्ष बनाया दोस्तों? 10 दिसंबर 1903, ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। दिवराला घटना के बाद राज्य सरकार ने सती निवारण अध्यादेश कब जारी किया? दिवराला घटना हुई थी उसके बाद सती निवारण अध्यादेश जारी किया गया था अठारह सौ सत्तासी ईस्वी, उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी, दो हज़ार ईस्वी या उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी। सही रहेगा उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी, ऑप्शन बी दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं। राजस्थान में अलवर रियासत ने सती प्रथा पर कब रोक लगाई थी? 1822 ईस्वी, अठारह सौ उनतीस ईस्वी, 1830 ईस्वी, अठारह सौ चौवालीस ईस्वी। अलवर रियासत ने सती प्रथा पर रोक लगाई थी, वो लगाई थी 1830 ईस्वी के अंदर। स ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। पति की मृत्यु पर पति के शव के साथ चिता में जीवित मृत्यु का वर्ण कर, करना कहलाता है। जोहर, सती, नाता या त्याग? क्या कहलाता है दोस्तों? ये सती कहलाता है। ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। जयपुर रियासत ने सर्वप्रथम समाधि प्रथा पर कब रोक लगाई थी? 1822 ईस्वी, 1833 ईस्वी, 1844 ईस्वी या 1841 ईस्वी। कब लगाई थी दोस्तों? 1844 ईस्वी के अंदर। सही ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। मेवाड़ रियासत में डाकण प्रथा पर कब रोक लगाई थी? 1850 ईस्वी, अठारह सौ इक्यावन ईस्वी, अठारह सौ तिरपन ईस्वी, अठारह सौ बावन ईस्वी। मेवाड़ रियासत ने डाकण प्रथा पर रोक कब लगाई थी? अठारह सौ तिरपन ईस्वी के अंदर। सही ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब लागू हुआ था? विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब लागू हुआ था? अठारह सौ तिरपन ईस्वी, अठारह सौ तैंतीस ईस्वी, अठारह सौ चौवालीस ईस्वी, अठारह सौ छप्पन ईस्वी। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम है दोस्तों अठारह सौ छप्पन ईस्वी के अंदर लागू हुआ था। आपका सही रहेगा यहाँ पे the option. Next question में चलते हैं। बाल विवाह अधिनियम कब पारित हुआ था? बाल विवाह अधिनियम कब पारित हुआ था?
सत्रह, सॉरी, उनतीस सौ, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी के अंदर। The option सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। स्त्री पुरुषों को दासों के रूप में रखने की परंपरा को क्या कहा जाता था? नाता प्रथा, डावरिया प्रथा, गोला या हाली? क्या कहा जाता था दोस्तों? देखिए, स्त्री पुरुषों को दासों के रूप में रखने की प्रक्रिया को गोला कहा जाता था। सही ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। डाकन प्रथा को अवैध घोषित किया था। डाकन प्रथा को अवैध घोषित किसने किया था? महाराणा स्वरूप सिंह ने। सही ऑप्शन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मित्रों ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं अड़सठ नंबर। सर्वप्रथम कोटा रियासत ने कन्या प्रथा पर कब रोक लगाई? अठारह ईस्वी, अठारह सौ बत्तीस ईस्वी, अठारह सौ तैंतीस या अठारह सौ बाईस ईस्वी। कब रोक लगाई थी सर्वप्रथम कोटा रियासत ने कन्या प्रथा पर, कन्या वध प्रथा के ऊपर दोस्तों रोक? सही रहेगा आपका ऑप्शन से अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में। नेक्स्ट में चलते हैं। पति की प्रिय वस्तु के साथ पति सती होना कहलाता है। अनुवारोहण, सहमरण, अनुमरण, महासती या सहगमन। क्या कहलाता है दोस्तों? अनुमरण, महासती। नेक्स्ट में चलते हैं। राजस्थान में सती होने वाली अंतिम महिला कौन थी? सहज कंवर, रूप कंवर, गुलाब कंवर, मान कंवर। कौन थी दोस्तों? रूप कंवर। ब ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। सती होने वाली स्त्री द्वारा दिए गए परिवार के सदस्यों को आदेश कहलाता था। ओक, अणक, रियाण या अनवारोहण। सती होने वाली स्त्री द्वारा जो परिवार के सदस्यों को आदेश दिया जाता था उसको क्या कहते थे? अणक कहा जाता था। ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। राजा महाराजा प्रसन्न होकर दासी के हाथ पैरों में सोने के आभूषण पहनने की स्वीकृति देते थे तो वह दासी कहलाती थी रियाण, खवासन या पासवान, कोथला या दापा। क्या कहलाती थी? खवासन, पासवान भी उसको कहा जाता था। नेक्स्ट में चलते हैं। राजस्थान में सती प्रथा सर्वप्रथम निषेधित की गई थी। उदयपुर, जोधपुर, जयपुर या बीकानेर। कहां पर की गई थी दोस्तों? जयपुर के अंदर सती प्रथा सबसे पहले निषेधित की गई थी। नेक्स्ट में चलते हैं। ब्रिटिश सरकार द्वारा मेवाड़ में आन प्रथा पर कब प्रतिबंध लगाया गया था? अठारह सौ इकसठ, बासठ, तिरसठ या चौसठ। कब लगाया गया था दोस्तों? अठारह सौ तिरसठ में आन प्रथा पर रोक। और चलते हैं मित्रों आज के हमारे अंतिम क्वेश्चन की ओर। प्राचीन काल में युद्ध के समय महिलाओं द्वारा अग्नि व जल में कूदकर आत्महत्या करना कहलाता था। क्या कहलाता था? जौहर। सही ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। तो एक बार सभी साथी है जो कमेंट करके बताइए कि आज की ये पचहत्तर क्वेश्चन आपको कैसे लगे। अगर पसंद आए हैं तो वीडियो को लाइक और अपने मित्रों के पास शेयर कर दें। नए साथी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अभी तक अगर आपने Kuchaman online classes app download नहीं किए तो मित्रों जाइए डिस्क्रिप्शन में, वहां से लिंक का यूज कीजिए या Play store पर कुचामन ऑनलाइन सर्च करके भी आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।